अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। तो जनाब कैसे हैं आप? Welcome back to my channel जी आए खुश आमदीद। तो ये तीन से चार दिन का मेरा खाने पकाने का मटेरियल आप देख रहे हैं। एक दिन काले चने बनेंगे, साथ चावल बनेंगे और एक दिन जो है वो कड़ी चावल बनेंगे, आलू गोश्त बनेगा और आ, अभी चिकन और भी रखा हुआ है। एक दिन आलू चिकन के कटलेट्स बनेंगे। इस तरह करके मैंने तीन से चार दिन का अपना पाँच दिन का मटेरियल जो है मेन्यू वो सेट कर लिया है। कुकर धो के चूल्हे पर रख दिया है मैंने। अब इसके अंदर प्याज कट करके डालूँगी, आलू गोश्त बनाने की तैयारी करते हैं। जल्दी जल्दी गर्मी बहुत ज़्यादा है। गर्मी ने तो होश जो है ना बिगाड़ दिए हैं। कोई होश नहीं है वीडियो का, कोई होश नहीं है मैंने क्या करना है। बहरहाल बहुत गर्मी लगती है मुझे। तो ये देखें मैंने प्याज डाल दी है। प्याज धोई थी, कुकर भी धोया था तो थोड़ा थोड़ा पानी था इसके अंदर। तो जैसे ही ये हल्का हल्का सा पानी ख़त्म होता है, मैं इसके अंदर ऑयल डालती हूँ। तो जैसे ही ऑयल डालते हैं, उसके बाद इसको फ्राई कर लेते हैं प्याज को अच्छे तरीके से। और टमाटर, बाकी सारे मसाले मैं ग्राइंड कर लूँगी, क्योंकि शोरबे के अंदर अगर आप प्याज, टमाटर वगैरह घूम रहे हों तो वो अच्छे नहीं लगते। मेरे तो फैमिली में बहुत बोलते हैं इस चीज़ पे, अगर कभी ऐसा हो जाए तो मैं उसको ग्राइंड करके ही डालती हूँ। तो ये अब मैंने टमाटर ले लिए हैं, टमाटर कट कर लेते हैं। ये देखें, अब मैं इसके अंदर ऑयल डाल दूँगी, खुश्क हो गया है पानी, बल्कि ज़्यादा ही खुश्क हो गया है, लग ही गया है, कोई बात नहीं, डाल देते हैं। तो ये देखें, डाल दिया है। और आप सुनाएं आपकी गर्मियाँ कैसी जा रही हैं? तो मेरी तो मुझे तो गर्मी बहुत लगती है और मैं बहुत ज़्यादा जो है ना दिन में नहाती हूँ, बार बार पानी भी बहुत ज़्यादा पीती हूँ। आप भी पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएँ, जितना हो सकता है पानी पिएँ, आपकी स्किन के लिए अच्छा है, आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। ये मैंने सारे मसाले निकाल लिए हैं इसके अंदर, क्योंकि ये सब चीज़ें एक जान करके मैंने ग्राइंडर करनी है, जिससे ये एक पेस्ट बन जाएगा। तो पेस्ट बना लेते हैं, ग्राइंडर कर लिए कर लेते हैं इसको अच्छे तरीके से। ये जो पास रखा हुआ है ये हलवा है, ये मेरी अम्मी के घर से आया है, उन्होंने हलवा बनाया था तो उन्होंने मुझे भेजा था, तो मैं अब इसको गर्म करके खाऊंगी। ठंडा हो चुका है, चिकन मैंने धो लिया है। धोने के बाद मैं इसको भून लेंगे मसाले को अच्छे तरीके से हम। तो अब ये देखिए सारी चीज़ें मैंने इकट्ठी कर ली हैं। चिकन डाल देती हूँ मैं घी के अंदर, प्याज मैंने निकाल ली है। प्याज निकालने के बाद ये जो लहसुन अदरक का पेस्ट है वो इसके अंदर डालूंगी मैं चिकन के अंदर। ये दो से तीन लोगों का खाना बनता है मेरे घर में। तो ये देखें ये मैंने डाल लिया है और इसको भून रहे हैं। ये देखें, सारा मैंने प्याज निकाल लिया। अब इसको मैं ग्राइंड कर लूँगी। इसके अंदर इसके अंदर मैंने नमक, मिर्चें, हल्दी, धनिया वगैरह हर चीज़ निकाल ली है। अब भून लेते हैं। भूनने के बाद आलू भी ऐड कर दिए हैं मैंने। जल्दी जल्दी से ये खाने की रेसिपी की वीडियो नहीं है, ये पूरा व्लॉग है मेरा। तो आपको दिखाने जा रही हूँ कि आज ये बन रहा है खाने में, क्योंकि समझ बिल्कुल नहीं आती कि हम क्या बनाएं और क्या ना बनाएं। तो ये मैंने आटा भी गूंद लिया है, तो अब रोटियां बनाते हैं। सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, शेयर कर लें और छोटा सा प्यारा सा एक कमेंट कर दें और दुआओं में याद रखें मुझे। सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो ये देखें रोटियां बन रही हैं, सालन तैयार है, शोरबा जो है वो बन रहा है। और अब इसको देखते हैं आलू को कि आलू गल गया है कि नहीं, कच्चा तो नहीं है। तो एक आलू मैंने निकाला था, तो मैं देखती हूँ कि वो गला है कि नहीं। रोटियां बन गई हैं मेरी, हंडिया में भी दस से पाँच मिनट हैं। तो ये देखें, हरा धनिया नहीं था तो मैंने नहीं डाला, सिर्फ गरम मसाला डाल दिया था मैंने। तो ये देखें घी ऊपर आ चुका है। आलू गोश्त का सालन बहुत मज़े का लगता है, मेरी फैमिली में बहुत शौक से खाते हैं। पहले हम मटन में या बीफ में बनाते थे आलू गोश्त, लेकिन जब से मुझे डॉक्टर ने मना किया है तो मैं फिर चिकन बना लेती हूँ। तो मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और देखते हैं आलू गल गया है या नहीं। तो तैयार है खाना। अभी मज़े मज़े के खाने बनाएं, अपनों को खिलाएं और अपनों के दिल में जगह बनाएं। दुआओं में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।